तो स्वागत है आपका फिर से एक नए कंपैरिजन वीडियो में और इस वीडियो में कंपेयर करने वाला हूँ Vivo V30 5G versus Vivo V29 Pro। इन दोनों फ़ोन को मैं कंपेयर करने वाला हूँ और इस वीडियो के लास्ट तक आपको पता चलेगा कि यार कौन सा फ़ोन आपको इन दोनों में से बाय करना चाहिए और कौन सा फ़ोन वैल्यू फॉर मनी हो सकता है। तो वीडियो को लास्ट तक देखें, कोई पार्ट स्किप मत करना। मैं हूँ वसीम और आप देख रहे हैं influencer Waseem यूट्यूब चैनल। बात करेंगे सबसे पहले इन दोनों के display से। तो देखिए Vivo V30 5G में 3D curve AMOLED display मिलता है जो कि 6.78 इंचेस में है, 453 ppi पर बेस्ड है, HDR10 plus का भी सपोर्ट है और 120 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट इसमें आपको मिलता है, 1300 निट्स पीक ब्राइटनेस मिल जाती है। बात करें अगर हम Vivo V29 Pro की, तो इसमें भी आपको 3D curve display मिलता है जो कि AMOLED भी है और 120 हर्ट्ज़ के रिफ्रेश रेट को ही सपोर्ट करता है। 1300 निट्स पीक ब्राइटनेस में मिल जाती है और 453 ppi पर बेस्ड है, HDR10 plus का भी सपोर्ट है और साइज 6.78 इंचेस है। तो इस तरह से ये हो जाते हैं दोनों के display. आपको चाहिए एक बेटर display कंटेंट वॉचिंग के लिए, तो देखिए वैसे तो दोनों display अच्छे हैं, लेकिन जो Vivo V30 में है ना वो थोड़ा सा इम्प्रूव्ड और अच्छा display है Vivo V29 Pro से। बात करूं अगर मैं यहाँ पर देखिए कैमरा की, तो कैमरा जो है वो Vivo V30 में मिलता है 50 MP में primary camera, secondary camera ultra wide मिलता है जो कि 50 MP में ही है और 2 MP में डेप्थ कैमरा मिल जाता है। OIS का सपोर्ट भी है, 4K video recording maximum आप यहाँ से कर सकते हो विद 30 FPS। और Vivo V29 Pro में जो कैमरा मिलता है वो है 50 MP में wide angle main camera, 12 MP में आपको यहाँ पर पोर्ट्रेट कैमरा मिल जाता है, 8 MP में आपको यहाँ पर अल्ट्रा वाइड कैमरा मिल जाता है। तो OIS का सपोर्ट भी है इसमें और रियर फ्लैश जो है वो ऑरा लाइट टाइप की है, तो इस तरह से ये हो जाती है। वैसे तो लाइट जो है वो रिंग टाइप की आपको दोनों में ही मिल जाएगी। तो इस तरह से ये जो है कैमरा हो जाते हैं। लेकिन आपको चाहिए एक बेटर कैमरा smartphone, तो बेटर जो है कैमरा में वो वैसे तो दोनों हैं, दोनों से ही आप अच्छे से वीडियोस जो है वो रिकॉर्ड कर सकते हो और फ़ोटोज़ वगैरह ले सकते हो, डिटेलिंग अच्छी आ जाती है। लेकिन आपको चाहिए एक बेटर कैमरा फ़ोन, तो देखिए वो Vivo V30 5G जो है वो थोड़ा सा इम्प्रूव्ड है Vivo V29 Pro से। आप इसमें अगर आप कैमरा यूज़ करेंगे तो थोड़ा ज़्यादा अच्छा एक्सपीरियंस होने वाला है। सेल्फी कैमरा की अगर मैं बात करूँ तो 50 MP में है Vivo V30 5G में और Vivo V29 में जो है वो भी 50 MP में है और दोनों से ही आप फुल HD video record कर सकते हो। और देखिए जो सेल्फी कैमरा है ना वो दोनों का ठीक है। Vivo V29 Pro से जो थोड़ा ज़्यादा अच्छा है वो Vivo V30 5G में है। तो Vivo V30 5G जो है वो विनर है सेल्फी कैमरा में भी। बात करें अगर हम यहाँ पर देखिए चिपसेट की, तो चिपसेट जो है वो Vivo V30 5G में मिलता है Qualcomm Snapdragon 7 Gen 3 जो कि 4 nm पर बेस्ड है। ऑक्टा कोर CPU के साथ है ये, Android 14 Funtouch OS इसमें मिलेगा। Vivo V29 Pro की बात करें तो इसमें MediaTek Dimensity 8200 chipset मिलता है जो कि 4 nm पर बेस्ड है। CPU octa core इसमें आपको मिलेगा और Android 13 इसमें मिलने वाला है, Funtouch OS 13। तो ये Vivo V29 Pro में है। आपको चाहिए एक बेटर गेमिंग smartphone, तो देखिए Vivo V30 5G जो है वो गेमिंग तो करवा देगा, लेकिन बहुत स्टेबल गेमिंग अगर आपको चाहिए, काफ़ी अच्छी गेमिंग, तो Vivo V29 Pro आज भी बेस्ट है। Vivo V29 Pro में आप अच्छे से गेमिंग कर पाओगे Vivo V30 5G के कंपैरिजन में। बात करें अगर हम यहाँ पर देखिए Battery की, तो Battery जो है वो 5000 mAh का आपको मिलता है 80 वाट की चार्जिंग के साथ Vivo V30 में।
V29 की बात करें, V twenty nine Pro की सॉरी, तो इसमें जो है वो forty six hundred M H का Battery है, एटी वाट की फास्ट चार्जिंग मिल जाती है, U F S three point one आपको दोनों ही फ़ोन में मिल जाएगा। तो बूटअप टाइम ऑलमोस्ट दोनों का सेम रहने वाला है। तो Battery अगर आपको चाहिए एक अच्छा Battery, तो देखिए Battery दोनों ही ठीक है। वैसे Vivo V30 का जो है वो थोड़ा Battery ज़्यादा अच्छा है। और बात करूँ अगर यहाँ पर मैं ऑडियो जैक की, तो वो आपको टाइप सी मिलने वाला है। तो इस तरह से ये हो जाते हैं। और मैंने आपको बता दिया कि यार कौन सा फ़ोन आपको बाय करना चाहिए, कौन सा फ़ोन वैल्यू फॉर मनी हो सकता है। तो आप अपनी नीड के अकॉर्डिंग फ़ोन को डिसाइड कर सकते हो तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। वैसे सारे फ़ोन में, मतलब हर एक फ़ोन में सारी चीज़ें परफेक्ट नहीं हो सकती हैं, तो आप जो है अपनी नीड के अकॉर्डिंग फ़ोन को सेलेक्ट करें।